नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Tech Guru चैनल में। आज हम आपको बताएंगे कि यदि आपका फ़ोन चोरी हो गया है तो आपको क्या करना पड़ेगा। आपको ये दो स्टेप में मैं बताऊंगा कि क्या क्या करना है। पहली स्टेप ये है कि आपको अपने फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पर सर्च करना है फाइंड माय फ़ोन। ये गूगल का प्रोडक्ट है और इसे सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। मेरे पास इंस्टॉल है तो मैं इसे ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद इस तरीके से इसका इंटरफेस आएगा। जिस जिस फ़ोन में ये ईमेल आईडी यूज़ है वो सारे डिवाइस यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे एक Redmi Note 9 Pro Max है, Realme 6 है और Note nine, Note nine, Note 5 Pro है और एक Oppo का मोबाइल है। तो हमारा Realme 6 वाला फ़ोन गुम गया, इसलिए यहाँ पर कांट रीच डिवाइस बता रहा है। अ, इसमें यदि फ़ोन ऑन है या वाईफाई से कनेक्ट है या जीमेल आईडी ऑन है, इसमें यदि फ़ोन को रीसेट कर दिया है तब ये फ़ोन ट्रैक नहीं होगा। अ, इस स्थिति में क्या करना होगा वो भी हम आपको नेक्स्ट स्टेप में बताएंगे। सबसे पहले आपको यदि यहाँ पर ऑन है तो आपको प्ले साउंड करके देख लेना। यदि प्ले साउंड नहीं हो रहा है मतलब वो ईमेल आईडी अभी उस मोबाइल में फ़ोन नहीं है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, एक तो सिक्योरिटी password डाल दीजिए इसमें, ताकि कोई आपके फ़ोन के डेटा का मिसयूज़ ना कर पाए। हमने ये वाला password इसमें डाल दिया है और इसमें लॉक स्क्रीन पे एक मैसेज भी डाल सकते हैं कि वो हमें अपना फ़ोन दे दे, तो ट्राई कर सकते हैं। हमने लिख दिया please give me my phone और अपना फ़ोन नंबर भी डाल सकते हैं, है ना। और, और ये, ये सब करने के बाद आपको इरेज डिवाइस कर देना ताकि आपके फ़ोन में जो भी डेटा है पूरी तरीके से डिलीट हो जाए और उसका कोई मिसयूज़ ना हो पाए। Erase device, confirm your identity, यहाँ पर password डाल देना है। आपके मोबाइल का सारा डाटा यहाँ पर इरेज हो गया है। अब हम देख लेते हैं सेकंड स्टेप क्या है। सेकंड स्टेप में आपको गूगल क्रोम में जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद आपको CEIR करके टाइप करना है और आप चले जाएंगे गवर्नमेंट के ऑफिशियल साइट पे। CEIR, ये वेबसाइट का काम ही है गुमी हुई इलेक्ट्रॉनिक चीज़ को ढूंढने के लिए। तो आपको इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और आपको यहाँ क्लिक करना है ब्लॉक एंड लॉस्ट मोबाइल पे। इस पे आने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। इसमें आपको मोबाइल में जो दो सिमें थी उन दोनों सिमों का नंबर डालना है। यदि एक सिम है तो एक ही सिम का नंबर डालना है ना। और मोबाइल के बिल या मोबाइल के बॉक्स के बैक में IMEI number होता है, वहाँ से आप अपना IMEI number देख के यहाँ डाल सकते हो। और यदि दोनों नहीं है तो आपके मोबाइल के फ़ोन के डायलर में स्टार हैश जीरो सिक्स हैश टाइप करके देख सकते हैं। सिलेक्ट ब्रांड करके डिवाइस मॉडल और अपना मोबाइल का बिल यहाँ पर PDF बना के इसे अपलोड करना है।
और लो मोबाइल आपका गुमा कहाँ से थे वो प्लेस डालना है, कब गुमा था वो डेट डालना है, सिलेक्ट स्टेट, सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट और नियर बाय अपना पुलिस स्टेशन का एड्रेस डालना है। कंप्लेन आईडी डालना है, यदि पुलिस स्टेशन का वो कंप्लेन आईडी मिली है तो वो रिक्वायर्ड है, यहाँ पर डालना पड़ेगा। और उसके बाद मोबाइल के ओनर की डिटेल चाहिए, ओनर ओनर का नाम, ओनर का एड्रेस, ओनर मतलब मोबाइल का जो भी मालिक है, अपलोड आइडेंटिटी मतलब यदि आधार कार्ड वगैरह कुछ भी आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आइडेंटिटी नंबर मतलब आधार कार्ड का नंबर और ईमेल आईडी डालने के बाद मोबाइल नंबर से वेरीफाई करना, ओटीपी जाए उस पर क्लिक करके सबमिट करना है। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.